धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए। धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए। माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए। कबीरदास जी क्या खूब कहते हैं कि जीवन में व्यक्ति को धैर्य होना बहुत ज़रूरी है। आप लगातार अपना काम करते रहिए, कभी भी फल की चिंता मत करिए। ऐसा होता है कि कई बार हम बहुत परिश्रम करते हैं लेकिन उसका फल हमें तुरंत प्राप्त नहीं होता। लेकिन कहते हैं भगवान ने एक समय निश्चित किया हुआ है कि कब और कितना और कैसे देना है। तो बस आपकी भक्ति भी ऐसी ही है। आप भगवान कृष्ण की पूजा करें या अपने किसी और आराध्य देवी देवता की, बस आपका ध्यान, आपकी श्रद्धा सच्ची होनी चाहिए और आपको भगवान के प्रति इतना विश्वास होना चाहिए कि आप जो भी भक्ति श्रद्धा मन में भाव लिए हुए हैं उसका फल एक ना एक दिन भगवान आपको जरूर प्रदान करेंगे। कभी-कभी ऐसा होता है हमारी भक्ति में, हमारे विश्वास में ही कमी रह जाती है, जिस कारण से हमें हमारी पूजा पाठ का फल प्राप्त नहीं हो पाता। या आप ऐसा भी कह सकते हैं कि कभी-कभी भगवान अपने सच्चे भक्तों की परीक्षाएं इतनी लेते हैं क्योंकि वो आजमाना चाहते हैं कि हमारे अंदर धैर्य कितना है। कहीं ऐसा तो नहीं कि परीक्षाओं की इस घड़ी में हमारा विश्वास हमारे भगवान पर से ही उठ जाए। तो बस कबीरदास जी इस दोहे में इतना ही कहना चाहते हैं कि आप लगातार काम करते रहिए, आप लगातार परिश्रम करते रहिए और फिर उसके बाद समय आने पर आपको इसका फल भी जरूर प्राप्त होगा। ठीक इसी तरह से भगवान की भक्ति है। आपकी कोई मनोकामना है, आप भगवान की भक्ति करते हैं, पूजा पाठ करते हैं और व्रत भी रखते हैं, लेकिन आपकी जो भी मनोकामना है जब वो समय से पूरी नहीं हो पाती तो ऐसे में बहुत बार हो सकता है आपका विश्वास भगवान के ऊपर से डगमगाने लगे और हो सकता है आप सच्चे मन से उनकी पूजा भी ना करना चाहें, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि कहते हैं भगवान जब हमारी बहुत सारी परीक्षाएं लेते हैं तो उसके बाद हमारी उम्मीदों से कहीं बढ़कर भगवान हमें बहुत कुछ देते भी हैं। आज की कहानी में मैं आपको सुनाने वाली हूँ भगवान कृष्ण की एक ऐसी सच्ची कहानी जिसे सुनकर हो सकता है आपके मन में भगवान कृष्ण के प्रति प्रेम और विश्वास और भी बढ़ जाए। तो क्या आप भी सुनना चाहते हैं ये कहानी? अगर आप सुनना चाहते हैं तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए भगवान कृष्ण की जय। आज की कहानी शुरू करने से पहले आप सभी से एक बार और अनुरोध करूंगी कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल पर हर दिन सुनी जाने वाली मार्गशीर्ष मास की कहानियां नहीं सुनी हैं तो एक बार मेरे चैनल पर जाकर इन सभी कहानियों को जरूर सुनिएगा। आइए सुनते हैं। कहानी के अनुसार एक गांव में एक किसान रहता था। उसके तीन बेटे थे।
किसान और उसकी पत्नी दिन भर खूब मेहनत करते और बड़ी मेहनत से फ़सलें उगाते। दोनों पति पत्नी भगवान कृष्ण की पूजा करते थे और उन पर बहुत विश्वास करते थे। उन्हें भगवान कृष्ण पर इतना विश्वास था कि उन्हें लगता था कि उनके तीनों वक्त का भोजन भगवान के आशीर्वाद से ही प्राप्त होता है। और तो और उनके यहाँ तीन बेटे थे जिन्हें वे दोनों पति पत्नी भगवान कृष्ण का ही आशीर्वाद मानते थे। किसान ने अपने तीनों बेटों का नाम भी भगवान कृष्ण के नाम पर ही रखा था। गोपाल, कान्हा और मोहन, ये तीनों किसान के बेटे थे। सबसे छोटा कान्हा उन्हें पाँच साल पहले एक सुबह मंदिर की सीढ़ियों पर मिला था। किसी ने उस छोटे से बच्चे को वहाँ रखकर छोड़ दिया था। किसान ने मंदिर के आसपास रहने वाले बहुत लोगों से पूछा कि क्या ये किसी का बेटा है, क्या कोई इसके माँ बाप को जानता है, लेकिन किसी को कुछ नहीं पता था। बहुत दिनों तक किसान उस बच्चे के असली माता पिता का इंतज़ार करता रहा। जब कोई उसे लेने नहीं आया तो भगवान कृष्ण का आशीर्वाद समझकर वो उस बच्चे को अपने घर पर लाकर पालने लगा। उसकी पत्नी और उसने अपने बच्चे की तरह उस बच्चे का पालन पोषण करना शुरू कर दिया और उसका नाम रख दिया कान्हा। एक दिन की बात है, किसान ने अपने तीनों बेटों को अपने पास बिठाया और बिठाने के बाद पूछने लगा, बच्चों आज समय आ गया है, क्योंकि आज मैं ये जानना चाहता हूँ कि तुम तीनों हम दोनों के लिए क्या कर सकते हो, क्योंकि अब हम दोनों पति पत्नी धीरे धीरे बूढ़े हो रहे हैं और अब हम उतना काम करने के लायक भी नहीं रहे, ना ही हम फसलों में मेहनत करने के लायक रहे। पिताजी की बात सुनकर बड़ा बेटा मोहन कहने लगा, पिताजी आपने मेहनत करके हमें पाला पोसा, पढ़ाया लिखाया और अच्छी शिक्षा भी दिलाई, और इस तरह से अब हमारा भी फर्ज है कि हम आपके लिए कुछ करें। पिताजी और माँ जी आप बिल्कुल चिंता ना करें, मैं शहर जाऊंगा और नौकरी करके खूब पैसे कमाऊंगा, फिर एक बड़ा सा घर खरीदूंगा और फिर आप दोनों को अपने पास रख लूंगा। आप दोनों की सेवा करने के लिए नौकर चाकर भी रखूंगा और इस तरह मैं खूब पैसे कमाऊंगा। मंझला बेटा गोपाल कहने लगा, माँ जी पिताजी आप दोनों की तीर्थ यात्रा करने की बहुत इच्छा है, ये बात मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ और आपको मैं अपने साथ रखूंगा। इतना ही नहीं, मैं आपको सारे तीर्थों की यात्रा भी कराऊंगा, सारे धाम घुमाऊंगा। अब सबसे छोटा बेटा कान्हा, जो कि पाँच साल का था, वो चुपचाप सबकी बातें सुन रहा था। जब उसकी बारी आई तो कहने लगा, माँ पिताजी आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, मैं आपको आपके जीते जी श्री राधा कृष्ण के दर्शन करवाऊंगा।
सबने कान्हा की बात सुनी तो सोचने लगे कि अरे बच्चा है, कुछ समझ नहीं रहा, ये तो अभी नादान है, इसे क्या पता इसने क्या बोला। और वहां पर उसके माता-पिता और उसके बड़े भाइयों ने उसकी बात को हंसी में टाल दिया। उधर नन्हा मुन्ना कान्हा रात भर ये सोचता रहा कि मैंने माँ पिताजी से कह तो दिया कि मैं आप दोनों को राधा कृष्ण के दर्शन करवाऊंगा, लेकिन मैं राधा कृष्ण को ढूंढूंगा कहाँ, पता नहीं कहाँ रहते होंगे और मैं तो उनका घर भी नहीं जानता, अब कैसे करूं? इस तरह कान्हा रात भर सोचता रहा, सोचता रहा और सुबह के समय जब घर में सब सो रहे थे तो कान्हा चिंता के मारे घर से निकल आया। उसने भी मन में ठान लिया था कि कैसे भी मैं भगवान कृष्ण और राधा रानी के दर्शन अपने माँ पिताजी को करवा के ही रहूंगा। अब इस तरह से नन्हा मुन्ना कान्हा चलते चलते घने जंगल में आ गया और वहां जंगल में रास्ता भटक गया। चलता रहा, चलता रहा, सुबह से शाम हो गई। शाम को थककर कान्हा एक पेड़ के नीचे जाकर बैठ गया। नन्हा मुन्ना कान्हा उसके पाँव में भी कांटे चुभ गए, पैर बुरी तरह से दर्द कर रहे थे, जोर से भूख प्यास भी लग गई थी, लेकिन खाने को कुछ था नहीं। पेड़ की छाया में लेटा और वहीं उसे नींद आ गई। उसी जंगल में एक बाबा जी कुटिया बनाकर रहते थे। जैसे ही पेड़ के नीचे छोटे से बच्चे को सोता हुआ देखा तो बाबा जी उसके पास ही बैठ गए। उसके सिर पर प्यार से हाथ रखने लगे। जैसे ही किसी के हाथ का एहसास हुआ, कान्हा तुरंत उठकर झटपट बैठ गया। साधु बाबा को देखते ही अब तो कान्हा जोर जोर से रोने लगा। जब साधु बाबा ने प्यार से पूछा, बेटा तुम इस घने जंगल में आखिर कर क्या रहे हो? ये तो बहुत डरावना जंगल है। तब कान्हा ने सारी बात साधु बाबा को बता दी कि कैसे वो भगवान कृष्ण को और राधा रानी को ढूंढने के लिए निकला, लेकिन वो तो जंगल में पहुंच गया और अब यहाँ पर वो रास्ता भटक गया है। कान्हा की बात सुनकर साधु बाबा मुस्कुराने लगे और मन ही मन सोचने लगे कि मैं तो इतने वर्षों से भगवान कृष्ण को पाने की, उनके दर्शन करने के लिए तपस्या कर रहा हूँ, मुझे तो आज तक भगवान ने दर्शन नहीं दिए, और ये छोटा सा बच्चा जो ना तो पूजा पाठ जानता है और ना ही इसे पता है कि भगवान होते क्या हैं, फिर भी ये भगवान को खोजने निकला है। अब साधु बाबा कान्हा को अपने साथ अपनी कुटिया में ले आए और कहने लगे, बेटा तुम आज रात मेरे पास ही रुक जाओ और कल सुबह ढूंढ लेना अपने भगवान को। अब बाबा ने कान्हा को दूध भात खाने को दे दिया। कान्हा तो दिन भर का भूखा था, झटपट झटपट उसने दूध भात खा लिया और फिर वहीं साधु बाबा के पास में जमीन पर ही बिस्तर बिछाकर सो गया।
अगली सुबह जब कान्हा की आंख खुली तो वो सब कुछ भूल गया कि वो कैसे अपना घर छोड़कर बाहर निकल आया था और कैसे वो भगवान कृष्ण को खोजने निकला था, क्योंकि उसने अपने माँ पिताजी से वादा किया था कि वो उन्हें भगवान कृष्ण और राधा रानी के दर्शन करवाएगा। लेकिन अब क्या हुआ? अब तो वो सारी बातें ही भूल गया कि वो घर से क्यों आया था और उसे ये भी याद नहीं कि उसका घर कहाँ है, उसके माँ पिताजी का नाम तक उसे याद नहीं रहा और वो राधा कृष्ण से अपने माता पिता को मिलवाने वाली बात तक भूल गया। अब साधु बाबा उससे कहने लगे, बेटा जब तुम्हें तुम्हारे घर का ही नहीं पता, तुम्हारे माता पिता का ही नहीं पता, तो एक काम कर सकते हो कि तुम मेरे साथ ही रहने लगो। मेरे पास एक गाय है, तुम दिन में उसको चराने के लिए ले जाना और शाम को जब मैं अपनी पूजा और तपस्या से वापस लौटूंगा तो जो भिक्षा में चावल मिलेंगे उनका भात बनाऊंगा और फिर हम दोनों बड़े प्रेम से खाएंगे। बस फिर क्या था, कान्हा तैयार हो गया। कान्हा को तो कुछ भी याद नहीं था। अब वो साधु बाबा के साथ ही रहने लगा। उसे बड़ा मजा आता था। शाम को साधु बाबा उसे भगवान की कहानियां सुनाया करते। जहां जंगल के पास कान्हा गाय चराने जाता था, वहीं उसकी उम्र का एक लड़का जो बहुत सारी गायें चराने के लिए आता था, उसका एक सच्चा दोस्त बन गया। उसका नाम था कृष्णा और हमेशा उसके पास एक बांसुरी रहती थी, जिसे वो इतनी सुंदर तरीके से बजाता था कि पास बैठे कान्हा को अपने आसपास की सुध तक नहीं रहती थी। कान्हा को हर दिन अपने दोस्त की बांसुरी सुनना बड़ा अच्छा लगने लगा था। एक दिन की बात है, कान्हा को बहुत जोर से भूख लगी। फिर उसने अपने दोस्त से कहा कि मुझे बहुत जोर से भूख लगी है, लेकिन दोस्त बाबा तो रात को केवल एक बार ही खाना बनाते हैं, सुबह थोड़ा बहुत बचा रहता है तो मैं खा लेता हूँ, पर बाबा भूखे रहते हैं। लेकिन आज जब मैं सुबह उठा तो देखा बर्तन तो खाली था, कुछ नहीं खाया है मैंने सुबह से और बहुत जोर से भूख लगी है। अपने दोस्त की बात सुनकर कृष्णा कहने लगा, अच्छा दोस्त तो एक काम करो, चलो धान का खेत देखा है ना, वहां से तीन धान तोड़कर ले आओ, मैं तुम्हारे लिए खीर बना दूंगा। अपने दोस्त की बात सुनकर कान्हा हंसने लगा, इतनी जोर जोर से हंसने लगा कि कृष्णा मुस्कुराने लगा। उसे पता था कि कान्हा क्यों हंस रहा है। तो कान्हा खुद ही कहने लगा, अरे दोस्त ऐसा भी कहीं हो सकता है कि तीन धान से मेरे लिए खीर बन जाए? अरे तीन धान से मेरा क्या होगा, मुझे तो बहुत जोर से भूख लगी है। बात सुनकर कृष्णा कहने लगा, अरे मेरे नादान दोस्त, तुम जाकर खेत से तीन धान तो लेकर आओ, अगर खीर खानी है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी। तुम जाकर तीन धान लेकर आओ, तब तक मैं गाय का दूध निकाल लेता हूँ और बाकी इंतजाम भी करूँगा। तब तक कान्हा तीन धान तोड़कर ले आया। अब कृष्णा ने धान में से चावल निकाला, फिर मिट्टी से एक छोटा सा बर्तन बना लिया, उसे धूप में सुखाया, फिर दो तीन पत्थरों को जोड़कर एक चूल्हा बना लिया।
अब जंगल से सूखी लकड़ियाँ और पत्ते कान्हा ढूंढ कर ले आया। तब तक मिट्टी का बर्तन सूख चुका था। अब उस बर्तन में गाय का दूध निकाला कृष्णा ने और कान्हा अपने दोस्त की पूरी मदद कर रहा था, क्योंकि उसे बहुत ज़ोर से भूख जो लगी थी। साथ ही साथ कान्हा ये भी देखने वाला था कि देखता हूँ आखिरकार तीन धान से आज खीर बनती कैसे है। कहीं ऐसा तो नहीं मेरा दोस्त मुझे बेवकूफ़ बना रहा हो। मेहनत तो कृष्णा भी बहुत कर रहा था। आखिरकार उसके भूखे दोस्त का जो सवाल था और उसे अपने दोस्त को भूखा देखना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। तब कृष्णा ने दो पत्थरों को रगड़कर चूल्हा जलाया, फिर खीर बनाई गई। तब तक कान्हा एक पेड़ पर चढ़कर झटपट झटपट दो पत्ते तोड़ लाया। अब जब खीर बन गई तो एक पत्ते में कृष्णा ने कान्हा के लिए खीर निकाली और उसे खाने के लिए दे दी और दूसरे पत्ते पर अपने लिए खीर परोस ली। कान्हा ने जैसे ही खीर मुँह में रखी, उसे खीर तो बहुत स्वादिष्ट लगी। इतनी स्वादिष्ट खीर, इतनी स्वादिष्ट खीर कि उसने कभी नहीं खाई थी। जितनी बार बर्तन में से निकालते, दोनों खाते, बर्तन खीर का फिर से भर जाता। अब इसी तरह से दोनों ने पेट भरकर खीर खा ली, लेकिन मिट्टी का वो छोटा सा बर्तन खीर से लबालब भरा ही रहा। जब खाते खाते दोनों का पेट भर गया तो कान्हा अपने दोस्त कृष्णा से कहने लगा, थोड़ी सी खीर मैं अपने बाबा के लिए ले जा सकता हूँ? मेरे बाबा को ये खीर बहुत पसंद आएगी। कृष्णा ने वो पूरा बर्तन ही बाबा के लिए दे दिया। उधर शाम को जब कान्हा ने बाबा को वो खीर वाला बर्तन दिया और दिन भर की पूरी बात बता दी कि कैसे उसके दोस्त ने केवल तीन धान से उसके लिए इतनी खीर बना दी कि उसने और उसके दोस्त ने पेट भरकर तो खा ली और वो देखिए बाबा के लिए भी ले आया। साधु बाबा जो वर्षों से भगवान कृष्ण के ध्यान में लीन रहते थे, उनकी तपस्या करते थे, उन्हें प्रसन्न करने के लिए तरह तरह उपाय करते थे, अब उन्हें विश्वास हो गया कि कान्हा का दोस्त कोई और साधारण बालक नहीं है, वो साक्षात कृष्ण भगवान ही थे। सारी बात जानकर बाबा ने कान्हा से कहा, बेटा कल तुम अपने दोस्त को यहाँ लेकर आ सकते हो? कान्हा अपने बाबा से कहने लगा, ठीक है बाबा, मैं अपने दोस्त से कहकर देखूँगा, अगर वो आ जाएगा तो बहुत अच्छी बात है। और फिर अगले दिन जब कान्हा अपने दोस्त कृष्णा से मिला तो कृष्णा से बाबा वाली बात कहने लगा कि बाबा ने उसे बुलाया है। सुनकर कृष्णा कहने लगा, ठीक है, शाम को चलेंगे। और फिर उन दोनों ने उसी तरह से खीर बनाई और खीर खाने के बाद कृष्णा पेड़ के नीचे बैठकर बांसुरी बजाने लगा। आज अंधेरा बहुत हो गया था तो कृष्णा ने कान्हा से कहा, चलो आज मेरे घर चलो, सुबह मैं तुम्हें बाबा की कुटिया में छोड़ दूँगा और तुम्हारे बाबा से भी मिल लूँगा। कान्हा को अपने दोस्त की बात बहुत अच्छी लगी और फिर वो कृष्ण के साथ उसी के महल जैसी गौशाला में जा पहुँचा जिसमें 108 कमरे थे। जी हाँ, पूरे 108 कमरे थे। कान्हा ने अपने जीवन में कभी भी इतना बड़ा घर नहीं देखा था और ना ही इतने ढेर सारे कमरे देखे थे।
कान्हा तो चुपचाप खड़ा हुआ था। तब कृष्णा अपने दोस्त से कहने लगा कि दोस्त, तुम इनमें से किसी भी एक कमरे में सो जाओ, मैं भी जा रहा हूँ सोने, आज हम दोनों थक भी तो बहुत गए हैं ना। कृष्णा के जाने के बाद जैसे ही कान्हा ने एक कमरे का दरवाजा खोला तो उसमें राधा कृष्ण और एक गाय थी। ये देखकर कान्हा ने दूसरा दरवाजा खोला, वहां देखा वहां पर भी राधा रानी और श्री कृष्ण थे और साथ में थी एक गाय। अब इसी तरह कान्हा ने सभी 108 कमरे खोलकर देख लिए और सभी में देखा तो वहां भगवान कृष्ण, राधा रानी और एक गाय थी। ये देखकर कान्हा बाहर खड़ा होकर अपने दोस्त पर गुस्सा हो गया। उसने सोचा, सारे के सारे कमरे तो भरे हुए हैं, मैं किस कमरे में जाकर सोऊं? और वो गुस्सा होकर बाहर ठंड में ही सो गया। तभी उसके दोस्त कृष्णा ने बड़े प्रेम से उसके सिर पर हाथ रखकर पूछा, अरे मेरे दोस्त, क्या हुआ? तुम यहाँ बाहर ठंड में क्यों सो रहे हो? क्या तुम्हें ठंड नहीं लग रही? और फिर मैंने तो तुम्हें इतने सारे कमरे दिखाए थे और ये भी कहा था कि इन 108 कमरों में से जिसमें चाहो उसमें सो सकते हो। तब कान्हा ने गुस्सा होते हुए अपने दोस्त से कहा, तुमने झूठ क्यों बोला? सारे के सारे कमरे तो भरे हुए हैं, कोई भी कमरा खाली नहीं है। तब कृष्णा बोला, याद करो मेरे दोस्त, अपने माता-पिता को याद करो, तुमने अपने माता-पिता से क्या वादा किया था? कृष्णा की ये बात सुनते ही कान्हा को सब कुछ याद आ गया और वो रोने लगा। मैं माँ पिताजी को अब कैसे राधा कृष्ण के दर्शन करवाऊंगा? अब वो मेरे लिए परेशान हो रहे होंगे, मुझे ढूंढ रहे होंगे, लेकिन मैं तो पता भी भूल गया, अब मैं उनके पास कैसे जाऊं? तब उसका दोस्त कृष्णा कहने लगा, मेरे प्यारे दोस्त, मेरे रहते हुए तुम्हें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं। आप जानते हैं कान्हा का वो दोस्त कृष्णा कौन था? हो सकता है आप समझ गए होंगे। कान्हा का वो दोस्त कोई साधारण व्यक्ति नहीं था, वो साक्षात भगवान कृष्ण थे। इसके साथ ही कृष्णा ने कान्हा को अपना असली रूप भी दिखा दिया। अब इसके बाद पहले वे साधु बाबा की कुटिया में गए। भगवान कृष्ण अपने साथ राधा रानी को भी लेकर गए और साथ ही था उनका दोस्त कान्हा। साधु बाबा ने जब अपनी कुटिया में साक्षात भगवान के दर्शन किए तो मानो उनके तो वर्षों की तपस्या सफल हो गई, उनका जीवन ही सफल हो गया। और फिर कान्हा के गांव उसके माता-पिता के पास भगवान कृष्ण राधा रानी के साथ गए। किसान और उसकी पत्नी अपने बेटे को देखकर बहुत खुश हुए और कान्हा ने अपने माता-पिता से किया हुआ वादा भी निभा दिया। कान्हा ने भगवान कृष्ण और राधा रानी से अपने माता-पिता को मिलवाया। इस तरह उसका वादा भी पूरा हो गया। भगवान के साक्षात दर्शन कर किसान और उसकी पत्नी की इच्छा पूर्ण हो गई, उनका जीवन धन्य हो गया।
अब किसान की छोटी सी झोपड़ी महल में बदल गई और दास दासियां सबकी सेवा करने लगे और ये सब भगवान कृष्ण के चमत्कार से संभव हुआ। कान्हा अपने माता पिता के साथ महल में रहने लगा। ये बात बिल्कुल सच है कि बच्चे भगवान का ही स्वरूप होते हैं। कान्हा ने अपने भगवान पर विश्वास रखकर अपने माता पिता से जो वादा किया उसे निभाया और उसके वादे को निभाने में साथ दिया उसकी भक्ति, उसके विश्वास ने, जिसे साक्षात भगवान कृष्ण ने साकार किया। आज की ये कहानी आप सभी को कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा।